हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने YouTube study channel study with shipra Tire पर। फ्रेंड्स, IBPS के द्वारा CRP Clerk की वैकेंसी निकाली गई है। CRP Clerk 11 vacancies for 2022 to 23। ये वैकेंसी निकाली गई है IBPS के द्वारा। जैसे कि हर साल इसकी वैकेंसीज आती हैं, उसी प्रकार इस साल भी ये वैकेंसी आई है। अब इसमें फ्रेंड्स जो एग्ज़ाम शेड्यूल है वो अगस्त, सितंबर एंड अक्टूबर 2021 के लिए शेड्यूल्ड हुआ है IBPS Clerk का। और इसकी डिटेल देखते हैं फ्रेंड्स की अप्लाई डेट क्या है। इसमें फ्रेंड्स ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन डेट है 12 जुलाई से लेकर 1 अगस्त 2021 तक की, यानी कि फ्रेंड्स इसके फॉर्म अप्लाई होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो 12 जुलाई से लेकर 1 अगस्त तक इसके फॉर्म अप्लाई होंगे। साथ ही मैं यहाँ पे ऑनलाइन एग्जामिनेशन प्री की, ठीक है, प्री एग्ज़ाम कब रहेगी? 28 अगस्त, 29 अगस्त और 4 सितंबर, ये डेट है फ्रेंड्स प्री एग्ज़ाम्स की। उसके बाद मैं मेन एग्ज़ाम्स की बात करें तो मेन एग्ज़ाम हो जाएगी 31 अक्टूबर 2021 को, ठीक है। चलिए आगे और डिटेल देखते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में सबसे पहले एज, मिनिमम एज है 20 इयर्स और मैक्सिमम एज है 28 इयर्स जनरल कैटेगरी के लिए। और यहाँ पे फ्रेंड्स जो बर्थ डेट होनी चाहिए वो दो सात नाइन्टी थ्री के पहले की नहीं होनी चाहिए या फिर एक सात दो हज़ार एक के बाद की नहीं होना चाहिए। इसी के साथ में फ्रेंड्स जो एग्जाम्पशन दिया गया है, एज रिलैक्सेशन दिया गया है एस सी एस टी को 5 इयर्स का, ओ बी सी को 3 इयर्स का, है ना। चलिए और डिटेल देखते हैं। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो यहाँ पे ग्रेजुएशन की डिग्री होना चाहिए आपके पास में। साथ ही आपको ऑफिशियल लैंग्वेज का नॉलेज होना चाहिए जिस भी आप स्टेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जैसे आप अगर एमपी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो एमपी में ऑफिशियल लैंग्वेज है Hindi, ठीक है, तो आपको Hindi लैंग्वेज लिखना, बोलना और पढ़ना आना चाहिए, ठीक है। जिस भी स्टेट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं उसकी ऑफिशियल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स आगे बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बाद में फ्रेंड्स इसका ये जो पीडीएफ है ये मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, आप और डिटेल में इसे देख सकते हैं। अभी जो जो इम्पोर्टेंट है वो इन्फॉर्मेशन मैं आपको बता रही हूँ। इसके आगे फ्रेंड्स बात करें तो यहाँ पे पैटर्न, एग्ज़ाम पैटर्न, CRP Clerk का एग्ज़ाम पैटर्न, प्री का, प्री का एग्ज़ाम पैटर्न रहता है। इसमें सब्जेक्ट रहते हैं ENGLISH, न्यूमेरिकल एबिलिटी और रीजनिंग एबिलिटी। इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस रहते हैं फ्रेंड्स, ENGLISH में 30 क्वेश्चंस 30 मार्क्स की, और मैथ्स में यानी numerical ability 35 questions 35 marks, reasoning ability 35 questions 35 marks, यानी कि टोटल 100 क्वेश्चन 100 मार्क्स के। लेकिन फ्रेंड्स इसमें इंडिविजुअल टाइमिंग रहता है, यानी आपको एक सब्जेक्ट अटेम्प्ट करने के लिए सिर्फ 20 मिनट्स मिलते हैं। जैसे ही सपोज आपका फर्स्ट है ENGLISH, ENGLISH में आपका टाइमिंग स्टार्ट होगा और वो सिर्फ 20 मिनट्स का रहेगा। जैसे ही 20 मिनट्स ख़त्म होंगे उसके बाद में आप ENGLISH को वापस से ENGLISH सब्जेक्ट के लिए आप क्वेश्चंस अटेम्प्ट नहीं कर सकते, आपका नेक्स्ट सब्जेक्ट स्टार्ट हो जाएगा। यानी हर सब्जेक्ट के इंडिविजुअल टाइमिंग होती है। तो इंडिविजुअल टाइमिंग कितनी कितनी है, ट्वेंटी ट्वेंटी मिनट्स की। इसके बाद फ्रेंड्स मेन एग्ज़ाम की बात की जाए तो मेंस एग्ज़ाम में रहता है general financial awareness, general ENGLISH, reasoning ability and computer aptitude और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड। ठीक है, इसमें भी फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं नंबर ऑफ क्वेश्चंस और मैक्सिमम मार्क्स दिए हुए हैं और इसमें भी सेपरेटली अलग-अलग सब्जेक्ट के अलग-अलग टाइमिंग रहती है। अगर हम माइनस मार्किंग की बात की जाए तो फ्रेंड्स इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है 0.25 की, है ना। यहाँ पे दिया हुआ है पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर्स। ठीक है, प्री और मेंस दोनों में कितना 0.25, यानी कि 1/4 नेगेटिव मार्किंग होती है रॉन्ग आंसर्स पे। इसके बाद में फीस, है ना, फीस देख लेते हैं फ्रेंड्स। और इम्पोर्टेंट जो बात है वो है फीस, कि इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए आपको कितनी फ़ी पेमेंट करना रहेगा। तो इसमें फ्रेंड्स 175 फीस है, 175 फीस है S C S T, P W D और एक्स सर्विसमैन के लिए। ठीक है, 175 प्लस पोर्टल चार्जेस। और अदर कैटेगरीज, अदर कौन से, जनरल, ओबीसी के लिए कितनी फीस है, 850। ठीक है, प्लस पोर्टल चार्जेस। तो ये आपके लिए फॉर्म की फ़ी रहेगी। और फ्रेंड्स जो इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन थी वो मैंने आपको प्रोवाइड कर दी है। बाकी ये पीडीएफ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसकी लिंक मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप इसे देख सकते हैं या डाउनलोड भी कर सकते हैं और आप इसे डिटेल में देख लीजिएगा। और अगर फिर भी आपके कुछ डाउट्स हैं तो वो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आगे शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि नोटिफिकेशन के साथ साथ हम स्टडी के वीडियोस भी प्रोवाइड करते हैं। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you friends, जय श्री महाकाल।